रादोर सरकरी अस्पताल में पिछले 2 दिन से दिन वेक्सिनत क knak एक कारे नहीं भूल रहा है अस्पताल प्रिशासन द्वारा कोविड वैक्सिन उपलब्द काह nation थी गजालगार है जिसे अस्पताल में टीक करन कराने के लिए पहुच रहे लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है वैक्सीनेशन कराने पहुचे लोगोंने बताये कि उन्हें मोबाईल पर वैक्सीन लेने के लिए समय दिया गया था लेकिन यहाँ पिछले दो दिन से वैक्सिन खत्म होने की बात कही जा रही है लोग यहां से खाली चले गए मांग तो यही है बई जो है ना वैक्सिन होनी चाहिए जो उनको सैकंड टिक लगवाने इतने दूर दूर से आते हैं लोग और वह खाली वापिस चले जाते हैं परसानों के अब जब मोबाइल पर यहां उनको सूचना दें यहां नोटिस बोड को पहली डोज लगवाई थी और अब दूसरी डोज के लिए इन्होंने कहा था 28 दिन के बाद आना तो कल भी हम यहां आए परसों और आज भी आए किंद कोई सूचना नहीं बाहर एक चिट लगा दी कि दवाई खतम हो चुकी है तो यह सोचो कि कल एक मैई से जो 18 प्लस में लगना है वो कैसे काम होगा जब शचुकी है वेक्सीन नहीं है दोगों के । लोगों ने कहा कि एगर अस्पताल में वेक्सीन नहीं है उस समबंधी संदेश भी उनके मोबाईल में भीज ना चाहिए ताकि लोगों को यूँ परेशानी न जहेलिनी पड़े वहीं एक माई से वैक्सिनेशन के तीसरे चण के तहट 18 प्लेस आयू वर्ग और वैक्सिन देने का अविहान शुरू किया जाएगा तो वहीं ऐसे में रादौर सरकरी एस्पताल में पिछले दो दिन से वैक्सिन उपलब्द नहीं है रादौर से कुल्दीप सैनी पंजाब केसरी टीवी